Hello friends, welcome back to my channel Nilam and family. तो फ्रेंड्स, अभी शाम का वक्त हो चुका है, तो पाँच बजे है। अभी मैं एक काम लेके बैठी हूँ और ये विंटर के मौसम में ये काम बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी वाला हो जाता है। तो यहाँ पर गांव से हमने बाजरी मंगवाई थी, तो ये बाजरी का ठेला आ गया है। तो अभी मैं ये ठेले को खोल के देख रही हूँ कि इसके अंदर कचरा वगैरह तो कुछ है या नहीं है, एक बार हाथ मारना ज़रूरी है कि नहीं है, तो वही मैं देख रही थी। लेकिन फिर मन नहीं माना, इसीलिए हुआ कि एक बार चलो खोल के देख लेते हैं और छान भी लेते हैं कि भाई इसमें कुछ है या नहीं है, क्योंकि सीधा ही पिसवाने रख देंगे तो जब भी रोटी बना के खाएंगे तो फिर रोटी का टेस्ट बदल जाएगा। और यहाँ की वो बाजरी में बात नहीं होती है जो गांव की बाजरी में होती है, वो मीठी लगती है। इसीलिए मैंने फिर एक बार हाथ साफ़ करना ज़रूरी समझा। तो यहाँ पर है ना, मैं छलनी से पहले एक बार छान के देख लेती हूँ, अगर कचरा उसी तरीके से निकल जाता है तो फिर ज़्यादा मुझे साफ़ ना करना पड़े, इसीलिए अभी मैं जाली देख रही थी और इसके बाद अभी मैंने साफ़ करना शुरू कर दिया है। तो अभी बाजरे को है ना मैं छानती जा रही हूँ और उसे थाली में डाल के एक बार इस तरीके से झटकती जा रही हूँ और जो भी कचरा जो उसमें ना छिलके ज़्यादा है तो वो इसे इस तरीके से उड़ाने पड़ते हैं, तो उसे साफ़ करती जा रही हूँ। और बस मैंने ज़्यादा साफ़ नहीं किए हैं, आधा ही बाजरी को साफ़ किया है और आधा रहने दिया है। तो जब ये बाजरी पूरी हो जाएगी उसके बाद मैं उसे साफ़ कर लूँगी। तो चलिए अभी हम रात के खाने की तैयारी कर लेते हैं। तो आज खाने में मैं बहुत ही टेस्टी और हेल्दी वाला खाना बनाने वाली हूँ, तो जिसके लिए मैंने लहसुन और हरी मिर्च की पेस्ट ले ली है, धनिया पत्ती को बारीक काट लिया है, मेथी को बारीक काट के ले लिया है और बाजरे का आटा ले लिया है। अभी इसमें मैं टेस्ट के हिसाब से नमक डाल दूँगी और चीनी ज़रूर से डालिएगा, इससे भी टेस्ट बहुत अच्छा आता है इस मुठिया के अंदर। तो आज मैं मुठिया बना रही हूँ बाजरे के आटे का। तो इसमें अभी मैं तीन बड़े चम्मच भर के तेल डाल दूँगी और अभी इसमें है ना सूखे मसाले हमें करने हैं, तो इसमें हल्दी पाउडर आएगा, लाल मिर्च पाउडर और इसमें अजवाइन ज़रूर से डालिएगा, जिससे है ना इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो अभी अजवाइन को इस तरीके से दोनों हाथों से मसल के इसमें डालना होता है। तो इसे डालने के बाद अभी इन सभी चीज़ों को मैं अच्छे से मिला दूंगी और थोड़ा-थोड़ा इसमें बाजरे का आटा लेती जाऊंगी और मसाले के साथ और मेथी पत्ते के साथ इसे अच्छे से मिलाती जाऊंगी। तो इसे बहुत ही अच्छे से मिलाने के बाद ही इसकी आगे की हम प्रोसेस करेंगे।
आटे को मैंने बहुत ही अच्छे से मिला दिया है। अभी इसमें मैं थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालती जाऊंगी और इसका ज़्यादा नरम नहीं, थोड़ा सा सख्त, जैसे पूरियों का आटा होता है ना, उस तरीके का सख्त आटा सा हमें गूँथ लेना है। तो अभी मैं उस हिसाब से ही पानी डालते डालते आटा गूँथ लूँगी। तो देखिए यहाँ पर मैंने आटा गूँथ लिया है और आटा कुछ इस तरीके से हमें गूँथ लेना है। और आटे को मैंने चार हिस्सों में बांट लिया है। और उसके बाद जैसे हम रोटी की लोइयाँ करने के लिए किस तरीके से आटा लंबा लंबा करके ले लेते हैं, बस इसी तरीके से हमें आटे को ऐसा लंबा लंबा करके लेना है, क्योंकि हम इसके मुठिए बनाएंगे। तो मुठिया कुछ इस तरीके से मैं बनाने वाली हूँ। आप चाहे तो छोटा-छोटा जो लोइया, एकदम पूरियों की लोइया कैसे हम बनाते हैं उसी तरीके से बना करके भी मुठिया बना सकते हो, या फिर इस तरीके से लंबा लंबा आप आटे को कर लीजिए और उसके बाद उसे स्टीम होने के लिए रख देना है। तो देखिए अभी मैंने थोड़ा सा आटा इस तरीके से लंबा करके आपको दिखा दिया है। और यहाँ पर मैंने स्टीम करने के लिए कढ़ाई रख दी है, उसमें पानी डाल दिया है और थोड़ा एक आधा टुकड़ा नींबू का डाल दिया है और एक छोटी सी रिंग रख दी है ताकि ये छलनी है जो पानी के एकदम से ही तले में ना आ जाए और रिंग के ऊपर रहे, ताकि मुठिया बहुत ही अच्छे से पक जाए। तो अभी मैंने छलनी रख दी है और उसके अंदर मैं ये मुठियों को लगा दूंगी। और मुठियों को इस हिसाब से रखना है कि वो थोड़े खुले खुले रहे, एक दूसरे के साथ ज़्यादा चिपक ना जाए, नहीं तो जब ही ये उबल जाएंगे अच्छे से उसके बाद मतलब कि स्टीम से पक जाएंगे, उसके बाद फिर है ना ये एकदम से ही चिपक जाते हैं। इसीलिए इस तरीके से उन्हें लगाना है कि वो एक दूसरे के साथ एकदम से ही चिपक ना जाए। तो अभी यहाँ पर सारे मुठिए मैंने रख दिए हैं और इसके ऊपर मैं अभी एक परात ढक रही हूँ। लेकिन हुआ यूँ ना कि ये परात थोड़ी सी खुली रह रही थी, इसीलिए मैंने दूसरी परात ले ली है और उसे अच्छे से मैंने ढक दिया है। और ऊपर मैं एक वज़नदार कुछ रख दूँगी चीज़, जिससे है ना स्टीम जो बनी रहेगी वो अंदर की अंदर ही रहेगी, क्योंकि मेरे पास स्टीमर नहीं है, इसीलिए मैंने ये स्टीमर इस तरीके से बना लिया है। और 20 मिनट के बाद हमारे मुठिया बहुत ही अच्छे से पक के तैयार हो चुके हैं और पकने के बाद उनका कलर कुछ इस तरीके से दिखाई देगा। तो अभी इन मुठियों को मुझे गोल गोल काट लेना है। आप अपनी पसंद से काट लीजिएगा। अगर आपने इस तरीके से लंबे लंबे मुठिए बनाए हैं तो आप इस तरीके से काट लीजिए, और अगर छोटी छोटी लोइया जैसा बना के आपने रख दिए हैं तो फिर आप उसे काटने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मुठिया कई तरीके से सब बनाते हैं। तो मुझे इस तरीके से बनाना बहुत अच्छा लगता है और मेरे घर में ज़्यादा पसंद भी इसी तरीके से मुठिया करते हैं। तो मुठिया सारा काट के तैयार हो चुका है और मैंने अभी कढ़ाई को गर्म करने के लिए रख दिया है। कढ़ाई गर्म होते ही उसमें मैंने तेल डाल दिया है और ये मुठियों में तेल ज़्यादा जाएगा।
अभी तेल गरम हो चुका है तो उसमें मैं राई डाल दूँगी और राई अच्छे से फूटनी चाहिए और उसके बाद तीन बड़े चम्मच भर के मैं इसमें तिल डाल दूँगी। राई अच्छे से तड़क जाए उसके बाद ही तिल डालिएगा और तिल को भी थोड़ी देर के लिए भून लेना है। उसके बाद मैंने इसमें हींग पाउडर डाल दिया है और अभी मैं जो मुठिया हमने काट के रखा था ना, वो मुठिया अभी इसमें मैं डाल दूँगी और उसके बाद इसे बहुत ही अच्छे से हमें तेल में मिला देना है। तो देखिए कितना बढ़िया लग रहा है ना। और ये नाश्ता आप कभी भी बनाइए, बहुत ही टेस्टी वाला नाश्ता बनके तैयार होता है। सुबह शाम रात के खाने में जब मन चाहे तभी इस तरीके से मुठिया बना लीजिए। और हमने इस मुठिया को चाय के साथ एंजॉय किया और ये ज़्यादातर चाय के साथ बहुत ही अच्छे लगते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो कैसा लगा? अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर से मिलती हूँ, बाय बाय।